तो चलिए आज आपके लिए एक और लेटेस्स गौर्वर्मेंट जॉब लेके रहे हैं जो कि कम्प्यूटर संबंधित तो नहीं है लेकिन हाँ आप इसको अपलाई कर सकते हैं अगर आपके पास सिंपल सी कौलिफिकेशन है तो आप इस पोस्ट के लिए अपलाई कर सकते हैं तो चलिए इस जॉब के बारे में देखते हैं कि यहां पर जॉब आई है और कम्प्लीट वीडियो देखेगा तब यह आपको सौन में आएगा सारा प्रोसीजर हम आपको बता देंगे चीक है तो यह आपकी विकेंसी है सेंट्रल इंडेस्ट्रियल सिक्यूर्टी फोर्स य यह मैने का पूरा टाइम है आपके पास और तीस नौ इसकी लाज जेट है पेइमेंट करने के लिए एक्जाम डेट अभी अब लेबल नहीं है एड्मिट कार्ड जो आपके बिफॉर एक्जाम मिलेंगे जन्रल एडब्लू एस और ओबीसी की फीस है इसमें सो रुपए STST और ESM की फीस इसमें 0 उसके बाद है इसमें देखे मिनिमम एज इसमें 18 माएंगे यह मैक्सिमम है जो 23 है और एज की इसमें छूट भी आपको मिलेगी ठीक है तो वो केटेगरी कनुसार है वो भी आपको मता देंगे क्या है तो लगबग सभी लोग इसको अपलाई कर पा आत्रा में हैं तो आप बिल्कुल इसको एग्डोर ना करें कॉंस्टेबल विद फायर सेफ्टी की वेकंसी है और टोटल 1130 वेकंसी में अब लेबल है ओनली फॉर मेल कैंडिडेट के लिए ठीक है और 10 प्लस 2 इंटर्मीडियर्ट विद साइंस सब्जेट के साथ आपके प आपका आर्ट से नहीं होना चाहिए कॉमर्स नहीं होना चाहिए पी सीम से आपका होना चाहिए ठीक है फिजिक्स कमेश्टी मैथ होनी चाहिए उसमें और हाइट आपकी जो 170 सेंटीमीटर चेस्ट आपका 80-85 सेंटीमीटर मोड डिटेल आपको भी बताते हैं बाके नीचे इसमें स्टेट वाइड डिटेल दी गई है यूपी दिल्ली बियार मतपते जारकंड में कहां पर कितनी टोटल पोश्ट है अब लेबल है ठीक है अब इसके नोटिपिकरिशन पर आते हैं तो कुछ इस प्रकार से देखिए पे लेबल आपका तीन इसमें रहेगा 21,700 लेके उसके बाद देख लेते हैं आपके क्या दिया है इंपॉर्टन चीजह है जो मैं आपको दिखा जा रहा हूँ एजुकेशनल कॉलिफिकेशन दिकेंडिट मस्ट है पास होना चाहिए एक्विलेंट फ्रॉम दी किसी पी बोर्ड से हो चाहिए यूपी बोर्ड हो सी बोर्ड ह इसी बोर्ड हो किसी बोर्ड से आप हो दकते हैं विद साइन सब्जेट के साथ और और बिफोर क्लोजिंग देट आप्लिकेशन आपको तीस से पहले अप्लाई कर देना है SCST के लिए देखे 5 साल की छूट मिल जाए कि जो SCST केंडिडेट हैं जिसे माले आपके एच 23 है तो 5 साल और आप इसमें एट कर लेंगे तो आप 28 साल के इस तक इसको अप्लाई कर सकते हैं OVC वाले 3 साल एट कर लिजे तो वो 26 तक अप्लाई कर सकते हैं और अगर पहले साब एक सर्विसमेन हैं तो उसमें आपको 3 साल की छूट मिल जाती है या फिर चिल्डरन है एंड डिपेंडेंट ऑफ विक्टिम किल्ड ऑफ 90 जो आपका गुजरात में केस हुआ तो उन केस म हैं क्या इसमें इंपोर्टन आपके लिए बाकी तो इसमें कुछ ज्यादा इंपोर्टन नहीं है प्रोसेस प्रोसेस ऑफ सार्टिफिकेशन फॉर्मेट यहां पर दिया गया है कैसे अपलाई करना वो भी आपको बता देते हैं साथी इसमें कुछ स्लेबस दिया गया उसको हम देख लेते हैं वो आपको समझा देते हैं हाँ तो यह देख लीजे जो टेश्ट है यहां पे कुछ इस पर कारते है फिजिकल एफिसेंसी टेस्ट को पिटी टेस्ट बोलते हैं इसमें कि candidate है प्टू कलियर 5 km रुनिंग आपकी होगी जो की event होगा 24 मिनट का 24 मिनट में आपको 5 किलोमेटर रेंडिंग इसमें वो कम्प्लीट करनी है ठीक है और फिजिकल इस्टेट की बात करें तो इसमें हाइट आपकी 170 चेस्ट इतना होना चाहिए ठीक है और केंडिडेट जो बिलॉंग करते हैं हिल एरिया से जो यह एरिया जैसे जमो कसम से ठेक हैं किको हो सकता है कि हम तो इसमें तर्देश एप्र हैं कि थोड़ी से हैट में कम होते होंगे एंगे इस करण से वो इजी है बहुत इजी आप इसको कर पाएंगे ठीक है और आल कोईस्टन विल भी अब्जेक्टिव टाइप के होंगे दो रिटेंट टेस्ट एक्जामनेशन कंडेक्ट होगा हिंदी इंगलीज में जो की ओमर आपली कंप्यूटर बेस्ट मोड अनली हो सकता है देर इस नो नि निगेटिव मार्किंग भी नहीं है तो आप सो के सो कोसन इसली करके आ सकते हैं ठीक है तो बेनिफिट है इसको अपलाई करने का बिल्कूल आप इसको अपलाई करें बस फिजिकल जिनका मजबूत होगा उनके लिए थोला सा यह ज्यादा बेनिफिट देगा बाकि इसमें जो दिया गया है यह कोई मतलब का नहीं है आपके प्रोसेस अफिलिंग आप इसमें पूरा प्रोसेस दिया गया कैसे फॉर्म को फिल अप करना तो इस पीडिया को डाउनलोड कर लिजेगा बाकि हम सौड में आपको बता जेते हैं यहां पर आपको जाना है इसकी वेब पर जेंडर है यह सारा फिल करने के बाद आपको समिट पर क्लिक करना है समिट क्लिक पहला पार्ट हो जाएगा यहां से फिर आपका ओपन होगा पार्ट टू ठीक है यहां पर आपके डिटेल है नेम फादर नेम आपका यह सारे चीज़ेस में भरी जाएंगी सिंपल सी ठीक है बाकि एड्रस बगरा है यह सारा चीज़ा आपको फिल अप करना है उसके बाद देखे एज ऑफ फो टू पूफ एज लगाना है आपको इसे पीडिया डॉकुमेंट डॉकुमेंट टॉली होना चाहिए मैक्सम एक एक अमबी का एजुकेशनल डॉकुमेंट आपकी टू सिनेचर करनेके बाद आपको प्रिंट करना है पेमंट के लिए पेमंट करनेके बाद आपका फॉर्म जो है वो प्रिंट को कर आजाएगा तो इस पेकार से पूरा आपको तो जाएए इसको जाए आपडये करें बहुत ही अच्छा इतरा इस फोना काफी सारी वीकरनी is पेपर इसका इजी होता है सिम्बल साब इसको क्रेक कर पाएंगे ठीक है तो थैंक ये फर वाचिंग